नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बच्चों, आज हम लोग feeding and digestion in amoeba के बारे में पढ़ेंगे साइंस में। क्या खास बात पढ़ेंगे बच्चों, हम पढ़ेंगे इसके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता, माउथ भी नहीं होता, डाइजेस्टिव सिस्टम भी नहीं होता, बट फिर भी ये डाइजेशन कैसे करता है तो मैं बताया जाएगा फॉल्स फीट से करता है। हमारे साथ इसकी क्या सिमिलैरिटी है, क्या डिफरेंसेस हैं, ये भी हम पढ़ेंगे और इसके सेलेंट फीचर्स क्या हैं। आइए पढ़ते हैं। इन टुडेज क्लास टीचर जो साइंस के भारती मैम ने बच्चों से पूछा कि क्या आप किसी ऑर्गेनिज्म को जानते हो जो बिना मुंह और डाइजेस्टिव सिस्टम के खाना चबाता है। विद कीन इंटरेस्ट सभी ने ध्यान देते हुए कहा, स्टूडेंट्स ने एक दूसरे के साथ डिस्कस करके कहा नहीं मैम हम नहीं जानते, यह पॉसिबल नहीं है, ऑर्गेनिज्म कैसे बिना मुंह के उसे खा या डाइजेस्ट कर सकता है। फिर भारती मैम ने कहा कि उन्हें सरप्राइज होगा कि कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो ऐसा करते हैं। दिस ऐसा ऑर्गेनिज्म एक कौन है बेटा, अमीबा, जो पॉन्ड या तालाब में मिलता है, पोखर में मिलता है। ये एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है और ये हमें नेक्ड आई से नहीं दिखता, यानी माइक्रोस्कोप से देखना पड़ता है। यह इसके पास एक सेल मेम्ब्रेन और वैक्यूल्स होते हैं। तो दिख रहा होगा आपको डायग्राम में, अगर ये अमीबा हम सोचें तो इसके अंदर ये सेल मेम्ब्रेन नज़र आ रही है और साथ ही वैक्यूल्स भी आपको इसमें नज़र आएंगे दोस्तों। ये रहा फूड वैक्यूल, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखो सेलेंट फीचर्स क्या है अमीबा के अंदर कि ये सिंगल सेल है, नेक्ड आई से नहीं दिख सकता, सेल मेम्ब्रेन वैक्यूल्स हैं, डेंस और राउंड देखो न्यूक्लियस भी है और कोई इसकी फिक्स शेप नहीं है। पहले से तीसरे चौथे में आप देखेंगे शेप इसकी बार बार आपको अलग नज़र आएगी फ्रेंड्स। उसके बाद फीडिंग और digestion, amoeba changes its shape, amoeba अपनी शेप और पोजीशन बदलता रहता है by pushing out finger like projections called false feet, और कैप्चर करता है कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को फूड की तरह। फूड इसके फूड वैक्यूल में यहाँ पर ट्रैप हो जाता है, यानी कि ऐसे ही सूडोपोडिया बाहर की तरफ निकाल रहा है, फूड को ट्रैप करके अंदर ले आता है फूड वैक्यूल के अंदर। डाइजेस्टिव जूस इस फूड वैक्यूल में सिक्रीट होते हैं, यहाँ पर डाइजेस्टिव जूसेस, और इस फूड को डाइजेस्ट कराते हैं। अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर भेज दिया जाता है वैक्यूल के, और जो सब्सटेंस एब्जॉर्ब हुए हैं उनको यूज़ किया जाता है अमीबा की ग्रोथ और मल्टीप्लिकेशन में, ठीक है। अब एक सिमिलैरिटी क्या है इससे हमारी और एक डिफरेंस क्या है। इस similarity between the nutrition in amoeba and human being is that both the cases digestive juices break down the complex food, कि डाइजेस्टिव जूस दोनों में इस्तेमाल होते हैं। डिफरेंस यह है कि हमारे पास एक डाइजेस्टिव सिस्टम है जबकि अमीबा के पास कोई डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है फ्रेंड्स। पहला सवाल है, in amoeba the food become trapped in dash and digestive juice are secreted into. तो food become trapped in vacuole and secreted into food vacuole, या फूड वैक्यूल भी यहाँ लिख सकते हैं। Write one similarity and one differences, तो ये आपको इसमें लिख देना है बच्चों। This is the second answer. Define pseudopodia और फॉल्स फीट, तो इसको हम कह सकते हैं एक्सटेंशन ऑफ सेल मेम्ब्रेन या protrusion of cell membrane For movement and feeding, यानी असली नहीं है, किसी एक चीज़ की एक्सटेंशन होती है, उसको सूडोपोडिया फॉल्स फीट कहते हैं friends. So this finishes of this worksheet friends. Take care of yourself, keep eating healthy foods, stay healthy, stay fit. Thank you so much for watching the video. Please like and share our video and don't forget to subscribe the channel friends.